हरियाणा विधानसभा चुनाव में सबसे कम उम्र की उम्मीदवार, हरियाणा विधानसभा चुनाव में मुस्लिम बहुल इलाके में एक हिंदू उम्मीदवार और एक ऐसी सीट जिस पर अभी तक बीजेपी ने सीधे तौर पर तो अपना खाता नहीं खोला, वहां से बीजेपी की उम्मीदवार हमारे साथ हैं Nauksham Chaudhary. अट्ठाईस साल की इनकी उम्र है और भी बहुत सारी वजह हैं कि आज Chunavi Thali में आप सीधे इनसे मिल रहे हैं, क्योंकि ऐसी Chunavi Thali जो राजनीतिक तो है लेकिन इनकी पृष्ठभूमि राजनीतिक नहीं है, वो आपने नहीं देखी होगी। तो नौक्षम जी, आपका स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया
तीन जो मैंने चीजें गिनवाई हैं ये एक तरह से रिकॉर्ड कायम कर रही हैं।
जी। इस किस्म से ये जो चुनाव है ये पहली दफा एक ऐतिहासिक चुनाव है। ऐतिहासिक क्यों है? क्योंकि एक सामाजिक चुनाव है। राजनीतिक चुनाव तो बहुत हुए हैं, ये पहली दफा इस किस्म का संदेश दिया जा रहा है कि ये सामाजिक चुनाव है, मानवता का चुनाव है। दूसरे, अगर ये सीट निकलती है तो यहाँ से भाजपा सरकार, भाजपा पार्टी से जिस किस्म से हिंदू मुसलमान एकजुट होकर जुड़ाव करेंगे वो एक संदेश जाएगा। भाजपा पार्टी मेवात में कमल खिलाएगी, ये एक संदेश जाएगा। हिंदू लड़की मुस्लिम डोमिनेटेड सीट में मेयो के प्यार, समर्थन और हिंदुओं के आशीर्वाद के साथ सीट निकालेगी, ये एक ऐतिहासिक और एक रिकॉर्ड कायमी एक, एक
अच्छा, ये सारे रिकॉर्ड बनेंगे, इसकी कितनी उम्मीद है?
बहुत उम्मीद है, बेशुमार।
बहुत उम्मीद है
जिस किस्म से हर वर्ग से, समाज के हर वर्ग से समर्थन मिल रहा है और हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त चौधरी एजाज खान साहब, जिन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया और समर्थन दिया है।
जी। हम्म जी जी।
तो जिस जो बल और मजबूती आई है, एक आंधी चल रही है, एक लहर चल रही है, तो ये एक तरफा जीत है, इस सुनिश्चित है और ये एक तरफा जीत जाएगी।
जी जी, हम्म जी। तो चलिए, अब अट्ठाईस साल की पहली बार चुनाव में डेब्यू कर रही इन कैंडिडेट्स के लिए हमारे पास बहुत से मुश्किल सवाल हैं, आप तैयार हैं? सबसे पहले Chunavi Thali में अगर मैं आपसे पूछूं आप किससे शुरुआत करना चाहेंगी तो वो क्या है और उसकी वजह क्या है?
पहले तो मैं मुंह मीठा करना चाहती हूँ।
<laughs> हाँ, तो कीजिए मुंह मीठा आप। <laughs>
उसकी बहुत हाँ उसकी बहुत सारी वजहें हैं। उसकी वजह ये है कि जिस किस्म से मेरे इलाके के लोगों ने मुझे अपनाया है, मुझे आशीर्वाद और दुआएं दी हैं और भरपूर समर्थन दिया है, तो मैं उससे ये शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। त्यौहार भी आ रहे हैं आगे दीपावली का, शुभकामनाएं हैं और मुंह मीठा करना चाहती हूँ।
कि जिस इलाके में हम हैं इस वक्त, पुन्हाना विधानसभा, मेवात रीजन का इलाका है ये हरियाणा का, और हरियाणा मोटे तौर पर संपन्न राज्य माना जाता है। उसके बाद भी ये सबसे पिछड़े इलाकों में आता है, अगर हम ऐसा कहें तो गलत नहीं होगा।
जी नहीं,
तो इतने समय से बहुत सारे लोग यहाँ आए, अलग अलग पार्टी के नेता, मंत्री, विधायक सभी रहे, सांसद रहे। कहाँ गया वो विकास का सारा जो फंड मिलता रहा होगा इस इलाके को, या मिला भी या नहीं मिला?
अब जैसे मैं नौजवान युवा हूँ, युवा के तौर पे आदमी जब कहीं जाता है तो हमें एक चीज़ सिखाई जाती है, आप रिसर्च फैक्ट्स पढ़ के जाएं।
जब मैंने फैक्ट्स निकलवाए तो उससे ये तो जाहिर हो गया कि भाजपा सरकार जब दो हज़ार चौदह में बनी थी, उन्होंने कुछ हजारों में फंड मेवात के लिए दिया, फंड रिलीज भी हुआ।
अच्छा। अच्छा,
अगर आप सरकार फंड रिलीज कर रही है, दे रही है, और जो मौजूदा विधायक हैं या जिनको जिम्मेदारी गई है वो उनका इस्तेमाल नहीं कर रहे या लोगों तक, आम आवाम तक नहीं पहुंचा रहे, इसमें सरकार का क्या कसूर है?
हम्म,
सरकार का काम है एक बहुमत तौर से आपको फंड रिलीज करना, जिस तौर पे जहां पे जो ग्रांट की जरूरत है उसको देना।
यानी आप कहने फंड आया पर पहुंचा नहीं,
पहुंच नहीं पाया, उसकी क्या वजहें हैं?
पहुंच नहीं पाया।
जो भी वजहें हैं, चाहे वो कमीशन खोरी है, चाहे टेन परसेंट का मार्जिन रखना है, चाहे अपना कमीशन अपने तक रख के ठेकेदारों में देना है, चाहे किसी भी का भी वजह है, वो आम अवाम तक पहुंचा नहीं।
हम्म, इनका प्रोफाइल इनसे समझेंगे तो और आप जानेंगे कि ये देश के बाद विदेशी प्रोफाइल छोड़कर आई, क्यों आई ये हमसे हम इनसे पूछेंगे। आप थोड़ा अपनी एजुकेशन के बारे में लोगों को बताएं जिससे उन्हें ये समझ में आए कि जो लोग राजनीति में नहीं आना चाहते कि हम तो पढ़ लिख गए, राजनीति से दूर रहना चाहते हैं, उनको क्या कहना चाहती हैं।
मैं I have मैं एक ही बात यहाँ पे कहना चाहती हूँ कि जब मुझे पढ़ाया जा रहा था, उच्च शिक्षा या तालीम दी जा रही थी, उसके कुछ मकसद से, उसका पहला मकसद ये था कि आपका जो ये सोचने की शक्ति है ना, ये पारदर्शी हो जाएगी, एक आपका जो जहन है वो खुल जाएगा, आप लोग चीजों को समझ पाएंगे।
हम्म हम्म
दूसरी बात थी कि जब मैं यहाँ से ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन करके विदेश में गई तो वहाँ के तरह तरह के माध्यमों से जो आपको शिक्षा मिलती है उससे आपका एक इंडिविजुअल तौर पे बहुत विकास होता है। वो सोचने समझने के बाद जब मैंने ये फैसला लिया कि नहीं, अब मैं वापस जाऊंगी, अपने विदेश से वापस जाके अपने देश में अपने लोगों के साथ रहूंगी, उसमें मुझे दो चीजों का मिला। एक तो मुझे रियलिटी जो है, क्योंकि जो जिंदगी मैंने जी है वो उसको एक, वो कहते हैं बहुत आकर्षित करने वाली जिंदगी है।
हम्म यहाँ जो थाली हमने आपके लिए सजाई है, क्योंकि शाम का वक्त है तो ये चाय की Chunavi Thali है, आप अपने विपक्ष को इसमें से कौन सा फ्लेवर डिवोट करना चाहेंगी, जिसको भी आप अपना सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर इस वक्त चुनाव में मानती हैं, उसको क्या बताएंगी इसमें से? आसान सवाल है।
हाँ, आसान है, मैं उनको नमकीन खिलाना चाहती हूँ।
<laughs> खुद मीठा खा लिया आपने, उन्हें नमकीन खिला।
हाँ, मैं उनको नमकीन खिलाना चाहती हूँ। उसकी वजह यह है कि आपने बड़े मीठे खा लिए और बड़े किस्म के मिठाई लोगों को खिला दी। अब आप थोड़ी देर आराम करें, विश्राम लें और थोड़ा सा नमकीन चखें। और ये जो नमकीन है ये शायद से आपको इस चीज का एहसास दिलाएगा कि जब लोग आपको मिठाई खिलाते हैं तो बहुत आपसे अपेक्षाएं भी रखते हैं।
आपसे आखिरी सवाल मैं ये पूछना चाहूंगी कि ये जो विधानसभा है जहां बहुत सारे विकास की जरूरत है, स्कूल भी गिनती के हैं, एक दो हैं, तो आप अगर मान लीजिए जीत जाती हैं तो आपकी प्राथमिकताओं पे कौन सी तीन चीजें होंगी जिनको आप सबसे पहले एड्रेस करना चाहेंगी?
सबसे पहले तो शिक्षा, शिक्षा से इतना इलाका वंचित है कि शिक्षा का मतलब भी नहीं पता। यूनिवर्सिटी, आप किसी मास्टर्स डिग्री को ये पूछ लें यहाँ पर, अगर कोई पोस्ट ग्रेजुएट मिले कि भाई कॉलेज और यूनिवर्सिटी में फर्क क्या है, नहीं बता पाएगा।
अच्छा,
नहीं पता उन्हें, यूनिवर्सिटी है ही नहीं। दूसरा, महिलाओं के लिए मैं चाहती हूँ एक शिक्षित महिलाओं का रूप निकले कि वो स्वावलंबित हों। उन्हें स्वावलंबित होने का भी मतलब पता होना चाहिए। अगर हम जैसे मामूली लड़कियां इतने हौसले कर सकते हैं तो बाकी महिलाएं क्यों नहीं।